हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकार किया गली हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जानते हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो पार्प्स में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि Total 3 Stages होती है इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बात करें तो Prelims में आपका पेपर राता है Objective पेपर इसके बाद Mains जो होता है वो आपका Subjective होता है Prelims में आपके दो पेपर आती है GS का पेपर, C-SAT का पेपर जो कि objective होता है इसके बाद जो mains paper होता है, mains में आपके काफी सारे exams होते हैं, जी हाँ, optional subject के paper होते हैं, आपके GS के paper होते हैं, आपके qualifying nature वाले paper होते हैं, language paper होते हैं, इसके बाद आता है interview, IAS examination का interview तो पूरे इंडिया में काफी ज़्यादा famous है, कितना tough माना जाता है, personality, development, classes इसके लिए बहुत जादा सरूरी है, students के लिए, और इसके साथ इसके paper में negative marking भी होते हैं, तो please answers, गलत मत कीजिए, गलत answer tick मत कीजिए, अगर आप question में बिलकुल sure हैं, तब ही उस question को आप चौर्म कीजिए, उस question को attempt कीजिए, otherwise negative marking से, 0.1 negative marking से भी आपके ranking में काफी असर पड़ जाता है, लखो में असर पड़ता है, तो इस चीज़ का प्लीज ध्यां दीजिए, negative marking में बिलकुल मत पड़ी है, तो दोस्तों, आज हम आपके लिए आगए हैं, केरला के एक और बहुत ही famous शहर, कोची में, जी हां, कोची का नाम आपने जरू सुना होगा, ये शहर काफी ज्यादा नामी ह यहां पर कोट है, काफी बड़ा, और यहां पर बहुत सारे बच्चे, UPSC civil services की preparation कर रहे हैं, पैसे केरला में बहुत सारे लोग government exams की preparation कर रहे हैं, चाहे वो medical exam हो, चाहे defense हो, चाहे civil services हो, और यहां का education भी सबसे ज्यादा अच्छा है, तो आज हम केरला के एक बहुत ही famous शहर कोची के बारे में आपको बताने बाले हैं, और अगर आप भी कोची में UPSC civil services की preparation कर रहे हैं, तो इस वीडियो को last तक जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो के कुछ मिनट आपको बहुत सारी knowledge दे सकते हैं, तो आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर के आई हूँ, इ आपके contact details भी दिये हैं, address भी दिये हैं, तो उस वीडियो का link नीचे description box में मौझूद है, आप उन्हें visit कर सकते हैं, और इसी के साथ आप यहां पर भी list देख सकते हैं कि कौन सी रांग पर कौन सा institute सबसे ज़्यादा अच्छा है preparation करने के लिए, अब इसके बाल दोस्तों मै आपके visit कर सकते हैं हर institute के बाले में, दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं TRIUNE IS Academy की, TRIUNE IS Academy पूरी कोची में UPSC Civil Services की preparations के लिए rank no.5 का सबसे अचा कोची institute है, इनके features की बात करें तो इनके features आपके सामने screen पर मौचूद है, सबसे पहले बात करेंगे, इसका studies material जो है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा, बहुत ही ज्यादा unique है, इनके study material के basis पर आपकी preparation चलती है, study material में आपको proper notes मिलते हैं, printed notes मिलते हैं, और इनकी जो faculties हैं, वो बहुत ही ज्यादा result oriented और supportive है, यानि आपको वो कुछ इस वे में पढ़ाते हैं, कि आपका exam ज़रूर qualified हो, आपको पढ़ान के लिए वो इतना ज़ादा मेहनत करते हैं, इतनी ज़ादा dedication के साथ आपको पढ़ाते हैं, साथ के साथ, वो बहुत ही ज़ादा exports है, यानि उनको subject की इतनी weak knowledge है कि आपको कोई भी doubt है, तो तुरंत मिंटों में आपके ये doubt solve करेंगे ही करेंगे, इसके बाद इसके infrastructure की बात क इसके अलावा ये spacious classroom के साथ साथ आपको library facility ही provide करते हैं, यानि कि जहां आप बैठ करके बहुत ही अच्छे और positive environment में शान्ती से बढ़ाई कर सकते हैं, preparation कर सकते हैं, और अपनी एक team बना सकते हैं, जहां proper competition क्रेट हो सकता है, ताकि आपको proper guidance मेरे आपके साथ जो students preparation कर रहे है आपको पता लगे कि दूसरे बच्चे भी किस तरीके से preparation कर रहे हैं, जिससे आपको अपनी preparation करने के लिए बहुत ही ज्यादा help मिलेगी, तो आप समझ सकते हैं ये institute कितना जादा अच्छा है, result इनका बहुत जादा अच्छा है, कई सारे बच्चे इस institute से पढ़ करके exam qualified करत हैं, तो इनकी details आपके सामने screen पर मौझूद हैं, आप इन्हें visit कर सकते हैं, इन्हें contact कर सकते हैं, और और ज्यादा details के लिए आप हमारे page को भी visit कर सकते हैं, हमारे page का link नीचे description box में मौझूद है, तो thank you so much दोस्तों हमारी video देखने के लिए, हमारी video को please please like कीजिए, share कीज मिलती हूँ अपनी अगली video में जहां हम बात करेंगे, एक नई location की, एक नई video की, एक नई information के साथ हम मिलेंगे, तब तक के लिए अपनी preparation को जारी रखिए